Hello guys, good evening, welcome to your YouTube channel younger age. So आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे NICL AO के बारे में। इसका चार मार्च को एग्जाम था, तो Self Given Examination दूंगा कि पेपर का लेवल क्या था, Expected Cut Off कितना जा सकता है, मेरे अटेम्प्ट कितने हुए हैं, इस वीडियो में आपको डिटेल में बताने वाला हूँ। उसके पहले अगर आपने Telegram Group ज्वाइन नहीं किया उसको जरूर से ज्वाइन करिए, सारे वीडियोस की लिंक वहाँ पे मिलती है। पेपर के लेवल की अगर मैं बात करूँ, ईजी टू मॉडरेट था। सबसे जो टफ सेक्शन इसमें जो था वो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन था। आरसी ईजी था, पढ़ने में आप समझ सकते थे, लेकिन जो उसके क्वेश्चन थे वो डीप में थे, ठीक है, डीप में थे। लॉजिक लगा के क्वेश्चन आपको सॉल्व करना था, ऐसे डायरेक्ट वहाँ पे आंसर नहीं मिल रहा था पैसेज में, ठीक है, तो ये टफ था। इसमें से जो सिनोनिम एंटोनिम थे वो ईजी थे, जैसे कि हाई का एक एंटोनिम पूछा था, हाई का लो, ठीक है, हाई का जो है लो एंटोनिम पूछा था इसमें। उसके बाद डबल फिलर की अगर मैं बात करूँ, काफ़ी ईजी थे, पाँच क्वेश्चन। फ्रेज रिप्लेसमेंट चार क्वेश्चन, एरर स्पॉटिंग पाँच क्वेश्चन, एरर ईजी थे। पैराजम्बल जो है पाँच क्वेश्चन, इसमें जो है सी से लेके ए तक ये पैराजम्बल बन रहा था, काफ़ी ईजी था। और एक वर्ड यूज़ का क्वेश्चन था। तो ऐसे थर्टी क्वेश्चन में से मैंने जो है ट्वेंटी सिक्स अटेम्प्ट किया है। उसके बाद बात करूँ रीजनिंग की। देखो रीजनिंग का पेपर आते आते मेरी तबीयत हो गई थी ख़राब, फिर भी मैं आपको बताता हूँ, जो ब्लड रिलेशन का जो क्वेश्चन है ये सबसे टफ काफ़ी लोगों को लगा होगा, ट्रिकी था ये, बट हालांकि बन गया था मेरे से। लेकिन जो पजल जो नहीं बना मेरे से वो था ये स्टैक बेस वाला, ठीक है। स्क्वायर वाला भी आया हुआ था, लीनियर वाला भी आया हुआ था, फ्लैट फ्लोर वाला भी आया हुआ था, ईजिली बन रहे थे सब, लेकिन ये स्टैक वाला मेरे से नहीं बना। रीज़न क्योंकि मेरी तबीयत जो है उस समय ख़राब हो गई थी और ये जो है मेरे से बन ही नहीं रहा था क्वेश्चन। काफ़ी बार ट्राई किया मैंने, तीन चार पॉसिबिलिटी लिया, लेकिन फिर भी नहीं बना, क्योंकि उस समय दिमाग काम नहीं कर रहा था। बेसिकली क्या हुआ था, मेरा सेंटर था अमरावती में और मैं ट्रैवल कर रहा था मुंबई से। तो मुंबई से अमरावती ट्रेन से तीन दिन तक मैं सोया ही नहीं, बिल्कुल नहीं सोया तीन दिन तक, और उसका जो खामियाजा है वो एग्ज़ाम में मेरे को भुगतना पड़ा, ठीक है। एग्ज़ाम के चलते ही मेरा सर दुखना चालू हो गया और फिर पेपर ख़राब, ठीक। लेकिन फिर भी पैंतीस क्वेश्चन में से मैंने जो है ट्वेंटी एट यहाँ पे अटेम्प्ट किए थर्टी फाइव में से, ठीक है, रीजनिंग में। तो मैं इसमें एक लाइन डी I, tabular D I था, कैसलेट था, अप्रॉक्सीमेशन पाँच क्वेश्चन, क्वाड्रेटिक के पाँच क्वेश्चन और अर्थमेटिक के दस बारह क्वेश्चन थे, ठीक है। ये जो लाइन और टेबल थे ये बहुत ज़्यादा कैलकुलेटिव थे, ठीक है, बहुत ज़्यादा कैलकुलेटिव थे। ईजी तो थे लेकिन कैलकुलेटिव बहुत ज़्यादा थे। टेबल वाले में क्या था, मेल और फीमेल का I think difference दिया हुआ था और इधर रेशो दिया गया था, ठीक है, मेल और फीमेल का डिफरेंस दिया गया था और इधर रेशो दिया गया था, तो वहाँ से टोटल वैल्यू आपकी निकल सकती थी। और लाइन डीआई में जो है डिक्शनरी प्लस एटलस का दिया हुआ था, दूसरे लाइन में एटलस का दिया हुआ था सिर्फ। तो टोटल में से अगर आप एटलस को माइनस करोगे तो डिक्शनरी आएगा। तो ऐसे घुमा फिरा के बहुत लेंदी क्वेश्चन पूछे गए थे इस डीआई में। तो मेरा मैक्सिमम जो टाइम था इसी में चला गया, ठीक है, क्योंकि अप्रोक्सीमेशन बनाने के बाद इसी दो डीआई में मैं पूरा फंस गया था, मेरे कैलकुलेशन ही सही नहीं हो रहे थे। उसी समय मेरा पूरा तबीयत यहाँ पे ख़राब हो गया था।
ठीक, तो मैं ज़्यादा अटैम्प्ट कर ही नहीं पाया, तो मैं ओनली पंद्रह ही अटैम्प्ट कर पाया आउट ऑफ थर्टी फाइव। ठीक है, सबसे बेकार अटेम्प्ट मेरे रहे। मुझे रिग्रेट हो रहा था कि मैं उतने दूर क्यों गया एग्जाम देने के लिए। ओके, बट मैंने बोला यार चलो चले जाते हैं, अमरावती भी देख के हो जाएगा। सेंटर मैंने अमरावती चूज़ नहीं किया था, बट मुझे अमरावती दिया सेंटर, ठीक है, जिस कारण ट्रैवलिंग में काफ़ी दिक्कत हो गई थी। तो ऐसे टोटल मिला के मेरे सिक्सटी नाइन ही अटेम्प्ट हो पाए। ठीक है, अगर थोड़ा बहुत भी मैं यहाँ पे क्वाड्रेटिक को देख लेता, लास्ट में थे छिपे, मुझे पता ही नहीं था कि क्वाड्रेटिक पूछा है या नहीं, तो ये पांच क्वेश्चन डेफिनेटली मैं कर और सेवेंटी फोर के आसपास मेरे अटेम्प्ट होते हैं। बाकी अब जो हो गया उसको तो हम मिटा नहीं सकते, आगे के एग्जाम के लिए अब फोकस करेंगे। अभी Expected Cut Off की अगर मैं बात करूँ, देखो यहाँ पे बहुत लो अटेंडेंस थी, जहाँ पे मेरा सेंटर था काफ़ी लो अटेंडेंस थी, बहुत कम लोगों ने इसका पेपर दिया है और काफ़ी लोग मैथ्स में ही फंसे, काफ़ी लोग रीजनिंग में फंसे ब्लड रिलेशन के क्वेश्चन के कारण, और काफ़ी लोग मैथ्स में भी फंसे क्योंकि कैलकुलेटिव बहुत था। मेरे कैलकुलेशन ही सही नहीं हो रहे थे, जिस वजह से मैं बार बार क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहा था, एक ही क्वेश्चन बार बार। तो पेपर के लेवल को देख के मेरे हिसाब से मुझे जो लग रहा है वो सेवेंटी वन से लेके सेवेंटी फाइव तक यहाँ पे कट ऑफ जा सकता है। ये इसलिए मैं बोल रहा हूँ क्योंकि अटेंडेंस जो है बहुत कम थी और एवरेज अटेम्प्ट की अगर मैं बात करूँ तो इतना ही एवरेज अटेम्प्ट सबका हो रहा था। तो इसी वजह से मुझे जो लग रहा है सेवेंटी वन से सेवेंटी फाइव तक यहाँ पे कट ऑफ जा सकता है प्रीलिम का। तो ये था डिटेल एनालिसिस। I hope आपको ये सारी चीज़ें समझ में आई होगी। वीडियो पसंद आया लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करना।